हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में एक ज़बरदस्त TRADING STRATEGY बताने जा रहा हूं। अब इस TRADING STRATEGY का इस्तेमाल आप इंट्राडे में भी कर सकते हैं और यहाँ पे आप इंट्राडे फ्यूचर ऑप्शंस में भी ट्रेडिंग कर सकते हैं, बीटीएसटी में भी ट्रेडिंग कर सकते हैं और बीटीएसटी एफएनओ में भी ट्रेडिंग कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आप स्विंग ट्रेडिंग भी कर सकते हैं और इसका इस्तेमाल आप पोजिशनल ट्रेडिंग में भी कर सकते हैं। यानी ये काफ़ी पावरफुल और ज़बरदस्त TRADING STRATEGY है। तो चलिए देखते हैं ये TRADING STRATEGY है क्या, इसका हम इस्तेमाल ट्रेडिंग में कैसे कर सकते हैं, इसको यहाँ पे हम डिटेल से समझते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और ये देख सकते हैं किसका चार्ट है, बजाज फाइनेंस का चार्ट है और ये आपका टू आवर का चार्ट है। सबसे पहले टाइम फ्रेम के ऊपर बात कर ले तो यहाँ पे आप कोई भी टाइम फ्रेम यूज कर सकते हैं। मैं आपको डिफरेंट एग्जांपल बताऊंगा डिफरेंट टाइम फ्रेम में। और एक और चीज़ यहाँ पे आपको समझना है कि इसका इस्तेमाल आप सिर्फ स्टॉक्स में ही कर सकते हैं, निफ्टी और बैंक निफ्टी में इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि वहाँ पे इसका एक्यूरेसी लेवल कम हो जाता है। तो यहाँ पे हम तीन इंडिकेटर का इस्तेमाल कर रहे हैं। सबसे पहला आपका ये है बॉलिंजर बैंड, दूसरा है आपका बॉलिंजर बैंडविड्थ और तीसरा आपका वॉल्यूम प्रोफाइल, जो कि यहाँ पे आप आसानी से देख सकते हैं। स्टडीज में क्लिक करेंगे तो बॉलिंजर बैंड, वॉल्यूम प्रोफाइल और आपको बॉलिंजर बैंडविड्थ, ये तीनों इंडिकेटर्स आसानी से देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे आप जाके इसको ऐड भी कर सकते हैं, हर एक ब्रोकरेज के प्लेटफॉर्म में ये चीज़ आपको देखने को मिल जाएगा। अब तीनों इंडिकेटर इस्तेमाल हम कैसे करेंगे, तो सबसे पहले यहाँ पे हम बॉलिंजर बैंड पे आते हैं। अब बॉलिंजर बैंड में हमें क्या देखना है, हमें वैसा एरिया फाइंड करना है जहां पे इसका विड्थ कम हो, जहां पे इसका चौड़ाई कम हो। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये एरिया देखने को मिलेगा जहां पे इसका विड्थ बहुत कम है। तो सबसे पहले हमें ये फाइंड करना, पहला पॉइंट हमारा ये हो गया। दूसरा हम आएंगे किस पे, बॉलिंजर बैंडविड्थ पे, जो कि आपका नीचे वाला है। यहाँ पे देखेंगे कि इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में ये आपका बॉटम में रहना चाहिए, बॉटम में है यानी दूसरे पॉइंट को भी ये सेटिस्फाई कर रहा है। अब तीसरा पॉइंट क्या है, तीसरा पॉइंट आएगा वॉल्यूम प्रोफाइल से। यहाँ पे हम देखेंगे कि इसी रीजन के आसपास हमें वॉल्यूम ज़्यादा दिखना चाहिए, यानी यहाँ पे ज़्यादा एक्टिविटी हमें होना चाहिए और यहाँ पे ज़्यादा एक्टिविटी हो भी रहा। तीसरा पॉइंट भी यहाँ पे सेटिस्फाई कर गया। अब यहाँ पे इसका क्या मतलब है, अगर प्राइस एक नैरो रेंज में ट्रेड कर रहा, यानी जो आपका बैंडविड्थ है वो नैरो रेंज में ट्रेड कर रहा, मतलब यहाँ पे वॉलेटिलिटी कम है और आने वाले टाइम में हमें ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है, चाहे ब्रेकआउट वो अपसाइड की तरफ हो या फिर डाउन साइड की तरफ हो। मतलब ये फॉर्म होने के बाद हम यहाँ पे दोनों साइड की तरफ ब्रेकआउट के लिए तैयार रहेंगे।
अब यहाँ पे ये जो आपका वॉल्यूम प्रोफाइल दिखा रहा है, ये क्या दिखा रहा है कि यहाँ पे एक्टिविटी ज़्यादा है, मतलब ये भी हमें बता रहा है कि आने वाले टाइम में हमें ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। और एट द सेम टाइम ये लेवल आपका बताएगा कि ये जो पर्टिकुलर एरिया में हुआ है वो एरिया आपका सपोर्ट के रूप में काम करेगा या फिर रेसिस्टेंस के रूप में काम करेगा। इसका भी आइडिया थोड़ा बहुत हमें वॉल्यूम प्रोफाइल दे देता है। और ये भी हमें बताता है कि इस पर्टिकुलर एरिया पे वॉलेटिलिटी कम है और वॉलेटिलिटी का कंफर्मेशन हम यहाँ पे बॉलिंजर बैंडविड्थ से लेते हैं। ये तीन चीज़ सेटिस्फाई होने के बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, सीधे इसके हाईएस्ट पॉइंट को मार्क करेंगे और लोएस्ट पॉइंट को मार्क करेंगे। प्राइस जैसे ही हाईएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा बाई करेंगे, लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके नीचे जाएगा हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। और यहाँ पे देखिए प्राइस आपका अप साइड की तरफ निकला है, तो यहाँ पे हमें क्या देखने को मिला है, यहाँ पे हमें ज़बरदस्त ब्रेकआउट देखने को मिला है। तो इस पर्टिकुलर रीजन पे हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे और इसका लोएस्ट पॉइंट आपका एसएल के रूप में काम करेगा। इसी के जस्ट अपोजिट अगर ब्रेकआउट आपका नीचे साइड की तरफ देता है तो ऊपर वाला जो एरिया था ये हमारा एसएल के रूप में काम करता, तो जिस भी तरफ ब्रेकआउट देगा उसका अपोजिट वाला स्टॉप लॉस के रूप में काम करेगा। और यहाँ पे हम ग्रेजुअली टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे अगर आप बाई साइड की तरफ एंट्री लोगे तो इसके बाद जबरदस्त हमें अपसाइड मूव देखने को मिला और इस अपसाइड मूव से आप आसानी से अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हो। तो ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, सिंपल सा स्ट्रेटजी है, लेकिन ये बहुत पावरफुल है क्योंकि यहाँ पे हमें ट्रिपल लेयर ऑफ कंफर्मेशन मिलता है, वॉल्यूम प्रोफाइल, बॉलिंजर बैंड और बॉलिंजर बैंडविड्थ। तो ऐसा ही हम और भी एग्जांपल लेते हैं, देख सकते हैं मल्टीपल एग्जांपल हमारे सामने है। तो यहाँ पे अगर आप एक चीज गौर करेंगे तो हमने जो बाई साइड की तरफ एंट्री लिया था वो लिया था लगभग आपका सिक्स थाउजेंड के करीब, और हमारा जो एसएल था छोटा सा एसएल था, और यहाँ पे जो प्राइस आपका अपसाइड की तरफ गया है तो लगभग यहाँ पे मुझे बीस परसेंट से ज़्यादा का प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिखा है। और इस बीस परसेंट के प्रॉफिट से आप यहाँ पे आसानी से दस परसेंट का प्रॉफिट निकाल सकते हैं। यानी ये जो आपका trading strategy है ये बिग प्रॉफिट के लिए जाना जाता है, ये आपका बड़ा बड़ा प्रॉफिट बना के देगा। और इसके बेसिस पे आप चाहो तो इंट्राडे में भी ट्रेड कर सकते हो, लेकिन उसके लिए टाइम फ्रेम आपको छोटा लेना पड़ेगा, थर्टी मिनट, फिफ्टी मिनट या फिर फाइव मिनट वाले टाइम फ्रेम में यहाँ पे आना पड़ेगा, तब जाके आप इसके बेसिस पे इंट्राडे ट्रेड भी ले सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम और भी डिफरेंट एग्जांपल देखते हैं डिफरेंट टाइम फ्रेम में। तो यहाँ पे हम जो दूसरा एग्जाम्पल ले रहे हैं वो है आपका आईआरसीटीसी का चार्ट, देख सकते हैं, और यहाँ पे हम आवरली टाइम फ्रेम की बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले हमें कौन सा एरिया फाइंड करना, वैसा एरिया फाइंड करना जहां पे बॉलिंजर बैंड काफी नैरो हो। तो देख सकते हैं वो एरिया यहाँ पे बॉलिंजर बैंड काफी नैरो है, और यहाँ पे जो बॉलिंजर बैंडविड्थ है वो भी अपने लोएस्ट पॉइंट पे होना चाहिए, लोएस्ट पॉइंट पे है। और इस पर्टिकुलर लेवल के आसपास हमें वॉलेटिलिटी भी ज़्यादा होना चाहिए, यानी वॉल्यूम प्रोफाइल भी यहाँ पे ज़्यादा दिखना चाहिए, और वॉल्यूम प्रोफाइल भी देख सकते हैं यहाँ पे ज़्यादा दिख रहा है। मतलब जो तीनों पॉइंट हमने बात किया था वो तीनों पॉइंट यहाँ पे कंप्लीटली सेटिस्फाई हो रहा है। मतलब यहाँ पे हमें क्या करना है, इसके हाईएस्ट पॉइंट को मार्क करना है और इसके लोएस्ट पॉइंट को मार्क करना। और यहाँ पे भी ब्रेकआउट हमें अपसाइड की तरफ ही देखने को मिला है। तो जैसे ही प्राइस ब्रेक करके ऊपर निकला, लगभग ये आपका होगा 675 के करीब। तो यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ इस पर्टिकुलर लेवल पे एंट्री लेंगे। ये जो पॉइंट होगा एसएल के रूप में काम करेगा। और देख सकते हैं प्राइस यहाँ से आपका लगभग 750 के लेवल को टच किया है, तो 750 छोड़ दीजिए। अगर आप यहाँ पे 725 के लेवल पे भी प्रॉफिट बुक करते हैं, फिर भी यहाँ से लगभग आपका 50 पॉइंट यानी लगभग आपका 8% टू 10% के करीब प्रॉफिट यहाँ पे आपको आसानी से मिलता हुआ दिख रहा है। तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया था यहाँ पे आप बिग प्रॉफिट के लिए जा सकते हैं और देखते हैं कि बिग प्रॉफिट मिला है और ये अपसाइड मोमेंटम खत्म नहीं हुआ, अपसाइड मोमेंटम अभी कंटिन्यू है, मतलब यहाँ पे हमें आगे और भी प्रॉफिट मिलता हुआ दिख सकता है। और यहाँ पे आप चाहो तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पे हम एक और एग्जाम्पल देखते हैं। अब हम यहाँ पे आ गए हैं टीसीएस के 30 मिनट वाले टाइम फ्रेम में। तो यहाँ पे हमने डिफरेंट एग्जाम्पल लिया, 2 आवर, 1 आवर और अब हम 30 मिनट वाले टाइम फ्रेम में बात करें। तो सबसे पहले हमें बॉलिंजर बैंडविड्थ में वैसा एरिया फाइंड करना जहां पे ये नैरो हो। इसको आप आसानी से फाइंड कर सकते हैं, नेक्स्ट आई से ही देख सकते हैं यहाँ पे आपका ये नैरो है। फिर हमें बॉलिंजर बैंडविड्थ पे जाना है, यहाँ पे भी नीचे है और इस पर्टिकुलर रीजन के आसपास हमें क्या दिखना चाहिए, वॉल्यूम प्रोफाइल ज़्यादा दिखना चाहिए, जो कि हमें क्लियरली दिख रहा है। वॉल्यूम प्रोफाइल में एक्टिविटी हमें दिख रहा है। बस यहाँ पे इसके हाईएस्ट पॉइंट लोएस्ट पॉइंट को मार्क करना, प्राइस लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके नीचे गया, इसी पर्टिकुलर लेवल करीब यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ यहाँ पे हम एंट्री लेंगे। और प्रीवियस स्विंग लो की अगर हम बात करें तो ये हमारा टारगेट प्राइस के रूप में काम करेगा, लगभग आपका 3100, जिसको ये आसानी से हिट कर दिया। और यहाँ पे भी हम अच्छे खासे प्रॉफिट के लिए गए हैं और प्रॉफिट हमें मिलता हुआ भी दिखा है। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो हमने जो एंट्री लिया इसी लेवल पे लिया और हमें सेम डे यानी यहाँ पे मुझे प्रॉफिट आपका इंट्राडे में ही मिलता हुआ दिखा है। तो यहाँ पे अगर आप इंट्राडे ट्रेड लेना चाहते हैं तो आप चाहो तो 30 मिनट या फिर 15 मिनट वाला टाइम फ्रेम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो टाइम फ्रेम आपके हिसाब से, बस ट्रेडिंग करने से पहले आप थोड़ा बहुत पेपर ट्रेडिंग जरूर कर लीजिएगा, डायरेक्ट ट्रेडिंग में नहीं उतरना है क्योंकि वहां पे नुकसान हो सकता है और जब तक लाइव मार्केट एक्सपीरियंस नहीं आता है तब तक कोई भी स्ट्रेटजी के बेसिस पे ट्रेड नहीं लेना है। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये सीक्रेट TRADING STRATEGY वाला वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि इस तरह के वीडियो हम जब भी अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।